वीडियो शुरू करने से पहले गाइस आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा UPDF Editor के बारे में, जो कि आज के हमारे वीडियो के स्पॉन्सर है और ये बहुत ही काम का सॉफ्टवेयर है। UPDF एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जहाँ पे आप PDFs को एडिट तो कर ही पाएंगे, लेकिन इसमें बहुत से एआई वाले फीचर्स भी अवेलेबल है। और सबसे अच्छी बात, ये software Windows, Mac, iOS as well as Android सारे जो पॉपुलर प्लेटफॉर्म्स है उनके लिए अवेलेबल है। UPDF की मदद से आप किसी भी PDF को एडिट कर सकते हैं। टेक्स्ट को अगर चेंज करना हो तो इजीली आप वन क्लिक में कर पाएंगे। PDF में अगर आपको इमेज को ऐड करना है तो ये भी बहुत ही ईजी है। किसी PDF को अगर आपको ऑर्गेनाइज करना हो तो ये भी आप सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके कर पाएंगे। क्रॉपिंग करना हो तो ये भी हो जाएगा। या तो अगर PDF में फिलेबल फॉर्म है और उसमें अपनी डिटेल्स आपको ऐड करनी है तो ये भी बहुत ही इजीली हो जाएगा। इनका कमेंट टूल भी गाइस बहुत ही जबरदस्त है। किसी PDF में अगर आपको स्टिकी नोट्स डालनी है या तो किसी एरिया को हाईलाइट करना हो या तो कमेंट करना हो या तो स्टैम्प्स ऐड करना हो या तो सिग्नेचर ऐड करनी हो, बहुत सी और भी चीजें यहाँ पे पॉसिबल है। या तो अगर PDF को पासवर्ड प्रोटेक्ट करना है तो ये भी आप कर पाएंगे वन क्लिक में। इवन अगर आप मल्टीपल डिवाइसेस यूज करते हैं तो सारे अपने डॉक्यूमेंट्स को आप क्लाउड पे सिंक करके रख सकते हैं। ये एक बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर है जहाँ पे बहुत से फीचर्स आपको देखने मिलेंगे और इसमें जो एआई वाले फीचर्स है ये भी बहुत ही अच्छे हैं। किसी भी बड़ी PDF का अगर आपको समरी चाहिए तो आप इसमें इंटीग्रेटेड एआई की मदद से उस PDF को कुछ ही की पॉइंट्स में समराइज कर सकते हैं। PDF को अगर आपको ट्रांसलेट करना हो तो ये भी इनके एआई एल्गोरिथम की मदद से आप कर पाएंगे। और अगर कोई कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट है PDF में उसको आपको समझना हो तो जो इंटीग्रेटेड एआई है इसकी आप हेल्प ले सकते हैं। तो गाइस नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पहले कमेंट में आपको लिंक मिलेगा, UPDF को जाकर ट्राई जरूर करना। I am sure आपको भी ये वाला सॉफ्टवेयर बहुत ही पसंद आएगा। और हमारे चैनल के लिंक के थ्रू गाइस आपको 80% जितना डिस्काउंट में मिलेगा इनकी वेबसाइट पे, तो जाके चेकआउट जरूर करना। हाय गाइस, कैसे आप लोग? तो iOS 17 का पब्लिक स्टेबल वर्जन का एप्पल ने कुछ ही दिनों पहले रिलीज किया सारे iOS 17 supported devices के लिए। और iOS 17 के साथ हमको देखने मिला एक बहुत ही ज़्यादा यूजफुल फीचर जिसका नाम है live voicemail. अभी live voicemail जो है अपने आप में यूजफुल फीचर नहीं है, लेकिन live voicemail को चलाने के लिए एप्पल को लाना पड़ा audio voicemail without carrier support. और ये जो audio voicemail without carrier support है ये मुझे ज़्यादा यूजफुल फीचर लगता है। अभी ये फीचर एग्जैक्टली क्या है, कैसे काम करता है, आपको एक्टिवेट कैसे करना है, सारी चीज़ें आपको एक एक करके मैं बताता हूँ। सबसे पहले तो अगर आप अपने फोन के सेटिंग्स में यहाँ पे जाएंगे तो आपको live voicemail का टॉगल देखने मिलेगा। यहाँ से आप ऑन या ऑफ कर पाएंगे। लेकिन अगर आप इंडिया में रहते हैं और आपका लैंग्वेज और रीजन इंडिया सेट होगा तो ये वाला टॉगल आपको देखने नहीं मिलेगा। क्यों देखने नहीं मिलेगा? क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स के अलावा एप्पल ने ये वाला फीचर और कोई कंट्री में एक्टिवेट नहीं किया। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ दैट ये वाला टॉगल आपको अपने आईफोन के ऊपर कैसे लाना है। अपने फोन के जनरल सेटिंग्स के अंदर गाइस जब आप लोग जाएंगे, यहाँ पे आपको नीचे लैंग्वेज और रीजन का एक टैब देखने मिलेगा। यहाँ से आप अपने रीजन को इंडिया से यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर सेट कर पाएंगे। और आपको अपना जो लैंग्वेज और रीजन है वो यहीं से चेंज करना है। आईट्यून्स एंड ऐप स्टोर के अंदर भी एक लैंग्वेज और रीजन आता है, वहां पे आपको छेड़खानी नहीं करनी, क्योंकि आईट्यून्स एंड ऐप स्टोर के अंदर अगर आप लोग लैंग्वेज एंड रीजन को यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर सेट करेंगे तो आपके सारे जो ऐप के परचेजेस है, आपके सारे जो सब्सक्रिप्शन है, आपका जितना भी एप्पल आईडी का बैलेंस है वो चला जाएगा। तो मेक श्योर करना that app store के अंदर या तो आईट्यून्स के स्टोर के अंदर कोई भी लैंग्वेज और रीजन को आप चेंज ना करें। जो सेटिंग मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ बस यही सेटिंग को आपको चेंज करना है। इस सेटिंग से आपके फोन के फंक्शनलिटी को कोई इफेक्ट नहीं आएगा। तो यहाँ से जब गाइस आप लोग लैंग्वेज और रीजन को यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर सेट कर लेंगे और फिर जाएंगे अपने फोन के सेटिंग्स में तो आपको live voicemail का टॉगल देखने मिल जाएगा और ये बाय डिफॉल्ट ऑन होगा। अब ये काम कैसे करेगा?
तो जब कभी आपको किसी का फ़ोन आएगा और आप उस फ़ोन को नहीं उठाएंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली Voicemail पे चला जाएगा। तो अपने iPhone 14 प्रो से मैं लगाने वाला हूँ फ़ोन अपने iPhone 14 प्रो मैक्स के ऊपर, और फ़ोन आने के बाद हम लोग फ़ोन को जो है वो बजने देंगे ताकि ये ऑटोमेटिकली Voicemail के ऊपर चला जाए।
Your call has been forwarded to voicemail. The person you're trying to is not available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up.
तो जैसे कि गाइस आप लोगों ने चेकआउट किया, अगर आपका फ़ोन आता है, आप फ़ोन को पिकअप नहीं करते तो ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन चला जाएगा Voicemail के ऊपर। अभी live voicemail का यहाँ पे मतलब क्या है? live voicemail का ये मतलब है कि अगर सामने वाला जो है इंग्लिश में बोल रहा होगा और आपका फ़ोन आपके सामने पड़ा होगा तो ऑटोमेटिकली उसका ट्रांसक्रिप्शन आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा। और ऑडियो Voicemail जो है कहाँ पे स्टोर होंगे, तो लास्ट वाला जो टैब है Voicemail का, यहाँ पे आपको सारे अपने जो ऑडियो Voicemail से ये सुनने मिलेंगे। और ये जो ऑडियो Voicemail वाला फीचर है या तो live voicemail वाला फीचर, इसमें कोई भी कैरियर सपोर्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है। आपके पास कोई भी सिम कार्ड हो चलेगा, चाहे आप Jio का सिम कार्ड यूज कर रहे हो या तो आप Airtel का सिम कार्ड यूज कर रहे हो या तो आप BSNL का सिम कार्ड यूज कर रहे हो। तो इस तरह का जो live voicemail का फीचर एप्पल ने लाया है, लाइव ट्रांसक्रिप्शन का फीचर लाया है, इसके वजह से उनको ऑडियो Voicemail भी अनेबल करना पड़ा है विदाउट कैरियर सपोर्ट, क्योंकि आपका जो iPhone है उसको खुद ही आपके लिए फोन को पिकअप करना पड़ेगा। और ये जो ऑडियो Voicemail का फीचर है मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है as compare to live voicemail. और जो मैंने आप लोगों को सेटिंग बताया लैंग्वेज और रीजन का, वहाँ से आप यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर सेट करके live voicemail या तो ऑडियो Voicemail का बेनिफिट इंडिया में भी उठा पाएंगे। एंड होपफुली आगे जाके शायद एप्पल इस फीचर को एक्टिवेट ही कर दे इंडिया में। एनीवेज गाइस, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप लोग live voicemail या तो ऑडियो Voicemail यूज करना पसंद करेंगे। अगर करेंगे तो क्यों करेंगे, नहीं करेंगे तो क्यों नहीं करेंगे, ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना।